हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhinay Gupta आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Abhinay Gupta education classes पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री के ऐसे 20 क्वेश्चन आंसर्स जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देखें और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो दोस्तों, बिना समय बर्बाद करते हुए चलते हैं आज के टॉपिक की ओर और देखते हैं कि आज के टॉपिक का सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था। तो दोस्तों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि भारत में जो खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था वो उसका क्या नाम था। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा हड़प्पा। ठीक है, अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका है कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह कथन किसने कहा था। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो इन सारे क्वेश्चनों को आप लोग अपने नोट्स में नोट जरूर कर लेना। तो दोस्तों, आप लोगों को इसका आंसर पता ही होगा और सामने भी लिखा हुआ है कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह कथन आपके बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे। तो दोस्तों, महात्मा गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। तो दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे। ठीक है, नेक्स्ट अगर देखें दोस्तों तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक कौन थी। तो क्या कह रहा है दोस्तों कि उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक जो कि दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक थी उसका नाम क्या था। तो दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है रजिया सुल्तान। ठीक है, नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था। तो दोस्तों, यहाँ पर इसका राइट आंसर होता है लोथल, तो इसका जो है वह राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट आपका बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही पेट क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपका है ए ओ ह्यूम। तो दोस्तों क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो संस्थापक थे उनका नाम था ए ओ ह्यूम, उनका नाम था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर बात करें तो दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये तो आप सभी को पता ही होगा कि जो महात्मा बुद्ध थे उनके द्वारा दिए गए जो प्रथम उपदेश था उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे बौद्ध बौद्ध धर्म में उसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन की बात करें तो अगला आपका है क्वेश्चन नंबर आठ कि किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि ये आपका वेदों से रिलेटेड है और दोस्तों वेद से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यजुर्वेद। ठीक है, अगला दोस्तों अगर क्वेश्चन हम लोग देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो पूछ रहा है कि भारत में पहला समाचार पत्र था वह किसने शुरू किया था, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सैयद अहमद खां जी ने जो था भारत में पहला समाचार पत्र शुरू किया था। तो दोस्तों अब बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर दस की, और यहाँ पर देखिए आपसे क्या पूछ रहा है कि किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों मतलब कि हीनयान और महायान में बट गया था। तो दोस्तों तब उस समय शासनकाल किसका चल रहा था जब बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा गया, एक आपका हीनयान और एक आपका महायान। तो दोस्तों आपके कनिष्क के शासनकाल के दौरान हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट आपका है लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो दोस्तों लोदी वंश का अंतिम शासक आपका था इब्राहिम लोदी। ठीक है, इब्राहिम लोदी आपका जो था वो लोदी वंश का अंतिम शासक था। और अब बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की, मतलब कि अगला क्वेश्चन आपका है कि प्रथम जैन संगीत कहाँ आयोजित की गई थी? दोस्तों और क्या होती थी आपकी बौद्ध संगीतियाँ होती थी, वो कितनी हुई थी आपकी? चार हुई थी। और यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि प्रथम जैन संगीति जो थी वो कहाँ आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पाटलिपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया? मतलब कि दिल्ली का वह कौन सा सुल्तान है जिसे इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी? तो दोस्तों यहाँ पर क्या पूछ रहा है, ऋग्वैदिक काल की बात कर रहा है कि ऋग्वैदिक समाज जो था, ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कुल या परिवार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? यहाँ पर दोस्तों नौसेना की बात कर रहा है कि किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चोल शासक के पास क्या थी, एक शक्तिशाली नौसेना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका है, संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन थे? यहाँ पर दोस्तों क्या पूछ रहा है कि जो संकीर्तन प्रथा थी उसके जन्मदाता कौन थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चैतन्य। कौन थे दोस्तों? आपका राइट आंसर है चैतन्य। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब को क्या कहा जाता था, आलमगीर भी कहा जाता था। नेक्स्ट आपका है, शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो शहीद आजम की उपाधि थी उसे उससे किसको सम्मानित किया गया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भगत सिंह को सम्मानित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट आपका है, साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन के दौरान किए गए लाठी चार्ज से किस राजनेता की मृत्यु हो गई थी? तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जो साइमन कमीशन था उसके जो विरुद्ध, मतलब कि उसके विरोध में जो प्रदर्शन चल रहा था उसके दौरान क्या हुआ था, जो लाठी चार्ज हुआ था उसमें किस राजनेता की मृत्यु हो गई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, कुछ ही दिनों बाद उनकी क्या हुई थी, हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन, वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर क्या पूछा है कि वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सैयद अहमद जी जो थे वो वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक थे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने 20 ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को बताए हैं जो कि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, साथ ही साथ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।